दोस्तों आज की इस वीडियो में पाथ ऐसे तरीके देखेंगे जिसकी हैप से आप MS Paint को उपन कर सकते हैं आप MS Paint को सर्च बोक्स में लिखेंगे Paint तो यहाँ पर आपको MS Paint दिखाए देगा यहाँ से आप MS Paint को उपन कर सकते हैं इसके बाद आप अपने कंप्यूटर में विंडो के साथ R की को प्रेस करेंगे यहाँ पर रन ओपन होगा यहाँ पर लिखेंगा MS Paint जैसे ही हो के प्रेस करेंगे तो MS Paint ओपन हो जाएगा आप एक बार फिर से MS Paint को सर्च बार में सर्च करेंगे Paint आजाएगा इसके उपर Right Click करेंगे यहाँ से करेंगे Open File Location अब यहाँ पर आपको MS Paint दिखाई देरा इसके उपर Right Click करेंगे यहाँ पर करेंगे Send to Desktop Create Shortcut तो आपकी Desktop के उपर Shortcut Create हो जाएगी यहाँ से आप MS Paint को Open कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों अगर आपने पहले कभी MS Paint को Open किया है तो आप नीचे Task Bar में देखेंगे कि यहाँ पर हमारा MS Paint दिखाई देगा इसके उपर Right Click करेंगे यहाँ से करेंगे Open to Task Bar यहाँ से आप MS Paint को Open कर सकते हैं इसके बाद आप अपने डेस्टॉप के उपर Right Click करेंगे New पर जाएंगे यहाँ से करेंगे Bit Map Image तो यह देखेंगे आपके सामने एक Image बन करके त्यार हो जाएगी इसके उपर Right Click करेंगे इसको करेंगे Open with Paint तो यह देखेंगे आपका MS Paint Open हो जाएगा